नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों, आज हम कढ़ी बनाने वाले हैं। मौसम चाहे कोई भी हो, सर्दी हो, गर्मी हो, कढ़ी खाना सभी को पसंद होता है और हर मौसम में ये बनाई जाती है। लेकिन कई बार प्रश्न आता है कि हमारे पास दही लस्सी नहीं है और हमारा कढ़ी खाने का दिल कर जाता है। तो इस सिचुएशन में आप कढ़ी कैसे बनाएँ, ये अभी आप सब वीडियो में देखेंगे, तो लगातार बने रहिए। आइए फिर ज़्यादा बातें ना करते हुए रेसिपी शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, आज की जो एक कढ़ी है ये हम बनाएंगे इमली के साथ। आप चाहें तो इमली की जगह अमचूर पाउडर भी ले सकते हैं। ये इमली का पेस्ट है जो मैंने फ्रीजर में जमा के रखा हुआ है और एक कटोरी पानी में हमने ये दो क्यूब्स निकाल के भिगो दी हैं, जिससे कि ये जल्दी से मेल्ट हो जाएं। मैं ये कढ़ी चार लोगों के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने ये दो क्यूब्स, दो चम्मच के बराबर इमली का पेस्ट लिया है। आप जितने लोगों के लिए बना रहे हैं उसी के हिसाब से ले सकते हैं। अब हमने पकौड़ों के लिए एक कटोरी बेसन ले लिया है और ये तीन चम्मच हम जो खाने वाला चम्मच होता है ये हमने कढ़ी के लिए बेसन ले लिया है। तो सबसे पहले हम पकौड़े का बैटर तैयार करेंगे। पकौड़े के बिना कढ़ी खाने में उतना मज़ा नहीं आता है। तो सबसे पहले हमने डाल दी है एक चम्मच अजवाइन। अजवाइन को थोड़ा सा क्रश करके डालेंगे जिससे इसका फ्लेवर अच्छे से आ जाए। अजवाइन पेट के लिए भी अच्छी होती है। और ये आधी चम्मच हमने डाल दिया है हल्दी, आधी चम्मच लाल मिर्च, स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। लाल मिर्च की जगह आप चाहें तो हरी मिर्च भी ले सकते हैं। एक चम्मच सूखा धनिया पाउडर और आधी चम्मच अब हम इसमें डालेंगे अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर की जगह आप चाहें तो चाट मसाला भी ले सकते हैं। हमारे पकौड़े बिल्कुल फूले फूले और बहुत ही नरम बने, इसके लिए हमने ये एक चम्मच इसमें तेल डाल दिया है। तेल आप कोई सा भी ले सकते हैं। और अब हम इस बैटर को अच्छे से फेंट के तैयार करेंगे, जिससे कि ये एकदम फ्लफी हो जाए और जो पकौड़े हमारे बने वो अंदर तक एकदम जालीदार और बढ़िया से बन के तैयार हों। तो शुरू शुरू में हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, जिससे कि बेसन में हमारे गुठलियाँ ना पड़ें। बहुत बार ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि हमारे पास दही नहीं होता, छाछ नहीं होती या फिर कोई भी सब्ज़ी घर में उपलब्ध नहीं है, तो इस तरह की रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। और यकीन मानिए इतनी मज़ेदार बनती है ये कि आप बिल्कुल इस चीज़ को पकड़ ही नहीं पाएंगे। आप बना रहे हैं तो आपको पता है, घर के बाकी सदस्य बिल्कुल नहीं बता पाएंगे कि आपने ये कढ़ी किससे बनाई है। बहुत ज़्यादा हमें बेसन का जो घोल है ये पतला नहीं करना है।
आधा गिलास पानी लग गया है इसको घोलने में और अब चम्मच की सहायता से इसको फेंट लेंगे तीन चार मिनट तक। एक ही डायरेक्शन में आप इसे फेंटें, जिससे कि एकदम फ्लफी बनके तैयार हो। अगर आप फेंटना नहीं चाहते तो आप इसमें आधी चम्मच बेकिंग पाउडर या one four teaspoon baking soda भी डाल सकते हैं। लेकिन इस तरह से फेंटने से भी जो बेसन है इसके अंदर हवा भर जाती है और फिर जो पकौड़े बनते हैं वो एकदम फूले फूले बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होते हैं। थोड़ी सी मेहनत लगती है लेकिन रिज़ल्ट बहुत अच्छा आता है तो आप इस तरह से फेंट के एक बार ज़रूर पकौड़े बना के देखें। पकौड़े का बैटर हमारा बन गया है, इसको साइड में हमने ढक के थोड़ी देर के लिए रख दिया है। तब तक हम जो कढ़ी के लिए घोल है वो भी तैयार कर लेते हैं। ये तीन चम्मच हमने बेसन लिया है, इसमें आधी चम्मच हल्दी, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच हमने डाल दी है बेसन की और एक चम्मच डालेंगे ये सूखा धनिया पाउडर। और जो अब हमने इमली का पेस्ट बना के रखा था, ये भी देखिए अच्छे से घुल चुका है। और इस घोल को भी अब कढ़ी के अंदर डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इसको मिक्स करने के बाद एक बार थोड़ा सा टेस्ट करके देख सकते हैं। अगर आपको थोड़ी सी खटाई कम लग रही है तो आप इमली का पेस्ट बढ़ा सकते हैं या अमचूर पाउडर से बना रहे हैं तो अमचूर पाउडर भी थोड़ा सा और डाल के इसको घोल सकते हैं। ये वाली कढ़ी मेरी मम्मी बनाती थी, बहुत ही टेस्टी लगती है ये खाने में। अभी गर्मियों में आप ज़रूर एक दो बार ये वाली रेसिपी ट्राई करना। बेसन को हमने घोल लिया है अच्छे से। शुरू में हमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ही बेसन को घोलना है ताकि इसमें एक भी गुठली ना पड़े और बाद में हम इसमें एक से डेढ़ गिलास पानी डाल के इसको थोड़ी देर के लिए रख देंगे जिससे कि बेसन अच्छे से फूल जाए। तब तक हम अपने पकोड़े बना लेते हैं। देखिए कितना बढ़िया हमारा बेसन सेट होके तैयार हो गया है। एक बार इसको दोबारा से मिक्स करेंगे इस तरह से। इस तरह फेंटने से बेसन में जो हवा भरती है ना, वो पकौड़ों को एकदम से बहुत अच्छा फुला देती है। इधर हमने तेल भी गरम कर लिया है। अब इसमें चम्मच की सहायता से छोटे छोटे पकौड़े हम डालेंगे, क्योंकि ये फूल के बहुत बड़े हो जाने वाले हैं और कढ़ी में जाने के बाद तो ये और भी बड़े हो जाएँगे। तो आप बहुत ज़्यादा बड़े पकौड़े ना बनाएँ। चम्मच की जगह आप अपने हाथ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे आपको इजी लगे वैसे आप पकौड़े बना लें। मैं ये पकौड़े सिर्फ बेसन से ही बना रही हूँ, आप चाहें तो इसमें पालक डाल सकते हैं, मेथी डाल सकते हैं, प्याज भी डाल के बना सकते हैं।
और अब अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक इन पकौड़ों को हम फ्राई करेंगे। ये पकौड़े ऐसे भी खाने में बहुत अच्छे लगते हैं, इसलिए मैंने थोड़े एक्स्ट्रा ही बनाए हैं क्योंकि बच्चे बहुत ही चाव से खाते हैं। ये एक बार का हमारा बैच फ्राई हो गया, इसको हम निकाल लेंगे और बिल्कुल इसी तरीके से हम अपने सारे पकौड़े फ्राई कर लेंगे। अब की बार मैं आपको देखिए हाथ से डाल के दिखा देती हूँ। हाथ से भी बहुत आसानी से बनाए जा सकते हैं पकौड़े। थोड़ा थोड़ा पोर्शन हम इस तरह से गोल गोल करके डालते जाएंगे तेल में। जब भी हम पकौड़े बनाते हैं तो तेल का टेम्परेचर अच्छा खासा गर्म होना चाहिए पकौड़ों को डालते वक्त। उसके बाद आप चाहें तो टेम्परेचर थोड़ा सा कम करके इसको सेक सकते हैं। और इस तरह से अब हम इनको चम्मच से पलट देंगे। और ये वाला बैच भी हमारा फ्राई हो गया है, इसको भी हम निकाल लेंगे। देखिए कितना बढ़िया बना है, एकदम गोल गोल फूले फूले पकौड़े बने हुए हैं। तो एक टिश्यू पेपर पे निकालेंगे, जिससे अगर इसमें एक्स्ट्रा ऑयल होता है तो वो भी सोख लेता है। अब मैं आपको एक पकौड़ा तोड़ के दिखाती हूँ कि कितना ये सॉफ्ट बना हुआ है। और जब ये कढ़ी के अंदर जाएंगे ना, जैसे ये कढ़ी में जाएंगे, कढ़ी को अपने अंदर सोख लेंगे और और भी बड़े हो जाएंगे साइज में। ये देखिए एकदम नरम बने हुए हैं, कैसे जाली बनी हुई है देखिए पकौड़े के अंदर। ये सिर्फ हमने हवा भरी है इसके अंदर, इसकी वजह से हुआ है। अब पकौड़े तो हमने बना लिए हैं। इधर जब कढ़ी का बैटर हमने घोल के रखा था वो भी देखिए सेट हो गया है, अच्छे से बेसन फूल गया है। जब भी आपको कढ़ी बनानी हो कोशिश करें कि आप पहले ही घोल बना के रख दें, पंद्रह बीस मिनट पहले या दस मिनट पहले तो आप ज़रूर घोल लें। इधर जो हमने कढ़ाई में तेल रखा हुआ है ये भी गर्म हो गया है। इसमें हम डाल देंगे जीरा, मेथी, दो लाल मिर्च और दो से तीन चुटकी हींग। हींग का फ्लेवर कढ़ी में बहुत ही अच्छा आता है। मेथी भी बहुत बढ़िया लगती है कढ़ी में। जब ये मसाले हमारे अच्छे से भुन जाएंगे तो इसके अंदर हम दो प्याज जो हमने लंबी लंबी काट के रख ली है वो ऐड कर देंगे। आप चाहें तो लहसुन को भी इसी टाइम काट के डाल सकते हैं या बाद में भी आप पीस के कढ़ी के अंदर ऐड कर सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो वैसे डाल लें।
प्याज का हल्का सा कलर चेंज होने तक हमें इसे पकाना है। बहुत ज़्यादा ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं है। प्याज हमारी भुन के तैयार हो गई है। अब इसमें जो हमने घोल बना के रखा था कढ़ी का, वो ऐड कर देंगे और अब इसे लगातार चलाते हुए एक बार मिक्स दे देंगे इस तरह से। जितना हमने घोल बना के रखा है, इसका तीन गुना मतलब हमने पानी डाल देना है। तभी जो कढ़ी है वो अच्छी बनके तैयार होगी, नहीं तो बहुत ही ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। दो से ढाई गिलास पानी हमने इसमें और ऐड कर दिए हैं और अब कढ़ी को पकने देंगे। मीडियम फ्लेम पे या फिर लो फ्लेम पे भी आप इसको पका सकते हैं। कम से कम पंद्रह मिनट या इससे भी ज़्यादा दो चार मिनट आप इसको पकाएँ। जितनी ज़्यादा कढ़ी पकेगी, उतनी ही ज़्यादा ये टेस्टी बनेगी। आप इस टाइम पे एक बार नमक मिर्च भी चेक कर सकते हैं। अगर आपको कम लगे तो आप और ऐड कर लें। खटाई भी अगर आपको कम लग रही है इसमें तो वो भी आप इस टाइम पे ऐड कर सकते हैं। उबाल आ गया देखिए कढ़ी में। अब इसे ढक के पकाना है। थोड़ा सा खुला छोड़ देंगे जिससे कि ये उबल के बाहर ना आए। अगर आपको कढ़ी गाढ़ी लगे तो आप इसमें पानी और भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि जैसे जैसे ये पकेगी इसका सारा पानी अपने आप कम हो जाएगा। तो शुरू में आप पानी थोड़ा सा ज़्यादा ही डालें और अब इस तरह से थोड़ा सा खुला हम इसे छोड़ के पका लेंगे।
अभी हमारी कढ़ी।
कढ़ी को पकते हुए पंद्रह से सत्रह मिनट हो गए हैं और ये बन के बिल्कुल तैयार हो गई है। आपको कढ़ी कितनी पतली या गाढ़ी चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप इसको थोड़ा सा और कम या ज़्यादा पका सकते हैं, क्योंकि कढ़ी वैसे भी जैसे जैसे ठंडी होती है तो गाढ़ी होती जाती है तो आप इसको एक बार में इसी टाइम पे ज़्यादा गाढ़ी बिल्कुल ना करें। अब इसमें हमने जो पकोड़े बना के रखे थे वो डाल देंगे और एक मिनट के लिए गैस की फ्लेम हाई पे करके इसको उबालेंगे। आप कढ़ी को अगर थोड़ी देर बाद सर्व कर रहे हैं तो आप पकोड़े डाल के कढ़ी को ढक के रख दें, आपको गैस चलाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको तुरंत खानी है तो आप एक मिनट के लिए कढ़ी में उबाला ज़रूर दें, जिससे कि ये जो पकोड़े हैं अंदर तक कढ़ी को अच्छे से पी लें।
पकौड़े डालने के बाद सिर्फ एक उबाल लेके आना है हमें और कढ़ी हमारी बनके तैयार हो गई है। गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इधर कढ़ी के लिए हम एक तड़का और तैयार करेंगे जिससे ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगे। तो इसके लिए हमने दो चम्मच देसी घी ले लिया है। इसमें डालेंगे दो सूखी लाल मिर्च और अब गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इसमें आधी चम्मच लाल मिर्च ऐड करेंगे। लाल मिर्च आप गैस का फ्लेम बंद करने के बाद ही ऐड करें, नहीं तो बहुत ही ज़ोर से धसका उठ जाता है पूरे घर में फिर। और लाल मिर्च डालने के बाद इस तड़के को कढ़ी के ऊपर इस तरह से पोर कर देंगे। इस सारे तड़के को अब कढ़ी के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये हो गई है हमारी बिना दही और बिना लस्सी की बहुत ही बढ़िया कढ़ी बनके तैयार। देख के तो आप समझ ही गए होंगे कि कितनी मज़ेदार है। अब कहीं से आपको लग रही है कि आपने ये बिना दही बिना लस्सी के बनाई है? बिल्कुल नहीं। तो एक बार तो ये रेसिपी ट्राई करना बनता है। और कैसी लगी ये तो आप मुझे अपने फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताएं। तो बहुत जल्द मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ।